ticket नहीं होने का एक कारण हो सकता है आपका captcha. तो इस video में हम आपको बताएंगे कि captcha कैसे रिफ्रेश किया जाता है बैक बटन के द्वारा। बैक बटन क्लिक करते ही आपका दूसरा ऑप्शन आएगा problem with captcha. Problem with captcha आते ही आपका ये captcha हो जाएगा ऑटो रिफ्रेश। जी हाँ, रिफ्रेश होते ही आप अपना नया captcha यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है numeric nine, capital T, capital J और स्मॉल एफ, और ऊपर आपका पासवर्ड, जो कि आपका पासवर्ड देना पड़ेगा। ये जैसे मैं अपना पासवर्ड दे दिया हूँ। captcha में दो चीज़ है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहली है कि जो अक्षर कैपिटल पे है वो कैपिटल पे रहना चाहिए, जो अक्षर स्मॉल पे है स्मॉल पे। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है कि यहाँ पर जो कैप दो अक्षर में स्पेस दिया हुआ है वो यहाँ पर आपको नहीं देना है। जैसे नाइन टी जे एफ पे यहाँ पर मुझे captcha में स्पेस दिखा रहा था, यहाँ पर मैं नहीं दिया हूँ कोई स्पेस। तो ऐसे करके आप अपना captcha को कर सकते हैं रिफ्रेश और ticket को कर सकते हैं।